नमस्कार, NewsStation में आपका स्वागत है। बंगाल की खाड़ी में साइक्लोन Yaas और ज़्यादा ताकतवर हो चला है। इस समय की बात करें तो इसमें ज़बरदस्त हवाएं चल रही हैं और इसने अपना डायरेक्शन बदला है। इस वजह से ये कहा जा रहा है कि धामरा पोर्ट के पास में इसका लैंडफॉल होगा। तो एक बड़ा बदलाव है और इसकी वजह से कहीं ना कहीं पश्चिम बंगाल के लोगों को राहत होनी चाहिए, क्योंकि एक बड़े इलाके में बहुत भारी बारिश या इस तरीके की चीज़ें होने से हम कह सकते हैं राहत मिली है। लेकिन उड़ीसा पे संकट गहरा गया है। ये सारी जानकारी हम इस बुलेटिन में देंगे, किन किन राज्यों में कहां कहां पर बारिश हो रही है, किन जगहों पर ज़बरदस्त हवाएं चलेंगी, वो सारी जानकारी इस बुलेटिन में देंगे। आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं कि इस समय की जो पोजीशन है वो क्या है, क्लाउड की जो फॉर्मेशन है वो कहाँ पे है। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अभी साइक्लोन मौजूद है और ये मूवमेंट कर रहा है सीधा सीधा हम कह सकते हैं इस डायरेक्शन में, यानी Balasore से की तरफ जा रहा है और उत्तरी उड़ीसा के तमाम इलाकों को प्रभावित करेगा। इस समय की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं साइक्लोन की वजह से दूर तक इसका असर जा रहा है, यानी मध्य भारत तक इसका असर जा रहा है। और यहाँ से जो स्पाइरल बेंड बन रहे हैं वो पूरी तरीके से आंध्र प्रदेश और पूरा का पूरा उड़ीसा इससे कवर है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं झारखंड के ऊपर भी बादल छाए हुए हैं और अगर हम पश्चिम बंगाल की बात करें तो वहाँ पर भी बादलों की धमा चौकड़ी जारी है। चलिए अब हम बात करते हैं कि क्या स्थिति रहेगी, क्या डायरेक्शन है। तो यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं कि क्या पोजीशन है इस समय, ये कैसे मुड़ेगा, ये मुड़ के कैसे कैसे जाएगा, ये देखिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं पहले से ये स्थिति बदल चुकी है, तो ये एक बड़ी चीज़ हुई है। और यहाँ पे धामरा पोर्ट है जिससे जिसके पास से ये होकर गुजरेगा, बिल्कुल पास से होकर गुजरेगा। ये Bhadrak जिले में पड़ता है और ये नेचुरल पोर्ट है, ये हम कह सकते हैं एक प्राइवेट कंपनी का पोर्ट है जिस पर एक तरीके से अलर्ट है। और पारादीप की बात करें तो पारादीप को भी अलर्ट किया गया है। Kendrapara तक इसका असर रहेगा, भुवनेश्वर तक इसका असर देखा जाएगा। चलिए अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से किन किन इलाकों में बारिश का सिलसिला रहेगा। तो यहाँ हम आपको बता दें कि अलग-अलग जगहों की हम बात करेंगे यहाँ पर कि अगर हम बात करते हैं कि जिस दिन ये साइक्लोन आएगा एक तरीके से, तब क्या स्थिति होगी, कौन-कौन से जिले प्रभावित होंगे। ये देखिए Jagatsinghpur, Jagatsinghpur में हैवी रेन होगी, ये उड़ीसा का इलाका है, उड़ीसा का जिला है। फिर Kendrapara, Kendrapara में भी हैवी रेन यानी भारी बारिश, और फिर Bhadrak हैवी रेन, और यहाँ पर हम कह सकते हैं बालेश्वर या Balasore, यहाँ पर भी ज़बरदस्त तरीके की बारिश होगी। और इसके अलावा देखें तो Mayurbhanj में भारी बारिश है, और क्यों फिर हम कह सकते हैं केंदुझार, यहाँ पर भी हम कह सकते हैं हैवी रेन जो मौसम विभाग ने वार्निंग दी है। और पूर्वी सिंहभूमि हैवी रेन है, थंडर स्टॉर्म, लाइटनिंग होगी, स्ट्रांग सरफेस विंड्स होंगी। ये 26 तारीख के लिए वार्निंग है। और यहाँ पर रांची के लिए कहें, ये रांची की अगर हम बात करते हैं तो झारखंड में पड़ता है, heavy rain, thunderstorm, lightning, strong surface winds हैं। और इसके अलावा रामगढ़ में हैवी रेन, थंडर स्टॉर्म, फिर हम कह सकते हैं बोकारो में भी ज़बरदस्त असर देखा जाएगा, heavy rain, thunderstorm, lightning. और गुमला, गुमला में देखिए हैवी रेन की भविष्यवाणी दी हुई है, thunderstorm, lightning, strong surface wind, यानी ज़बरदस्त तरीके की हवाएं चलेंगी। और इसके अलावा पलामू, पलामू में हैवी रेन होने की आशंका मौसम विभाग ने जाहिर की है, स्ट्रांग सरफेस विंड्स, ये पलामू झारखंड में पड़ता है। और इसके अलावा अगर हम देखें गुमला हो गया, फिर ये खूंटी, खूंटी में भी heavy rain, thunderstorm, lightning, strong surface wind. तो ये स्थिति हम कह सकते हैं कई जगहों की है। बोकारो में भी यही होगा, बोकारो के बारे में हम आपको बता चुके हैं। और इसी तरीके से सरायकेला, सरायकेला में भी heavy rain, thunderstorm, lightning, strong surface wind. तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि पश्चिम बंगाल के तमाम इलाके एक तरीके से उनके लिए राहत की खबर है। और हम बात करते हैं 27 मई की। अगर 27 मई की बात करें तो ये जो बारिश का सिलसिला है ये थोड़ा सा बदलेगा, मतलब ये कहाँ पर पहुँचेगा हम कह सकते हैं उड़ीसा से हटकर ये सीधा सीधा अलग-अलग जगहों पे पहुँच जाएगा। जैसे अब हम बात करते हैं यहाँ पर रायगढ़, रायगढ़ जो कि छत्तीसगढ़ में पड़ता है, वहाँ पर heavy rain, thunderstorm, lightning होगी, ये 27 तारीख के लिए कहा जा रहा है। इसी तरीके से पश्चिम सिंहभूमि और ये बंगाल का इलाका है, साथ ही साथ सरायकेला और पूर्वी सिंहभूमि की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी हैवी रेन, थंडर स्टॉर्म की बात कर रहे हैं। रांची में भी हैवी रेन रहेगी और रामगढ़ में भी रहेगी, चतरा में रहेगी, पलामू में रहेगी और गढ़वा में रहेगी। तो ये तमाम जगह, लातेहार में भी हैवी रेन और थंडर स्टॉर्म लाइटनिंग होनी है, ये 27 तारीख की बात कही जा रही है। कोरबा में heavy rain, thunderstorm, lightning. तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि जो इलाके Jajpur, Jajpur भी छत्तीसगढ़ में पड़ता है, तो इस तरीके से सूरजपुर में हैवी रेन है लेकिन बारिश थोड़ा कम रहेगी। और तो कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है जिसकी हम लगातार बात कर रहे हैं, तो ये सिस्टम कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि ये सिस्टम 26 तारीख को सबसे ज़्यादा बारिश दे रहा है। कहाँ पर? उड़ीसा के तमाम इलाकों में।
जब साइक्लोन का लैंडफॉल होगा 26 तारीख की दोपहर को और एक पोर्ट के पास में खासतौर पर Bhadrak जिले में इसका लैंडफॉल हो रहा है, तो उस समय जब लैंडफॉल होगा तो हम कह सकते हैं कि उड़ीसा से लेकर सुंदरवन तक इसका असर देखा जाएगा। और सुंदरवन का इलाका कहाँ पड़ता है? पश्चिम बंगाल में पड़ता है। तो जो कोस्टल इलाके हैं वहाँ पर ज़बरदस्त तरीके की हवाएं चलेंगी, ऐसा मौसम विभाग का कहना है। और साथ ही साथ अगर हम पूरे इलाके की बात करें तो Balasore से लेकर Bhadrak और इसके अलावा भुवनेश्वर, Puri, Jagatsinghpur, इन सारी जगहों पर ज़बरदस्त हवाएं चलनी हैं। तो एक लंबी जो कोस्ट लाइन है उस सब जगह पर लोगों को अलर्ट रहने की ज़रूरत है। और 27 तारीख की बात करें तो झारखंड और छत्तीसगढ़ में के साथ साथ उड़ीसा में भारी बारिश की चेतावनी मौसम विभाग ने दी है। तो देखते रहिए NewsStation, फिर मिलेंगे दोबारा।